मेडिकल से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए health tips medical knowledge YouTube channel को।
वेलकम दोस्तों, हमारे YouTube channel health tips medical knowledge में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। दोस्तों मैं हूं हेमंत और आप लोगों के लिए लेकर आया हूं काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि नॉर्सेट एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और आने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जानकारी आप लोगों को मिलती रहेगी। तो आप पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि उससे तुरंत आप लोगों के आने वाले वीडियोस की सबसे पहले आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो देख लेते हैं अपन कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। साथ ही दोस्तों अगर आप चाहते हैं और अच्छी तैयारी करना और अच्छे वीडियोस को देखना तो आप हमारे HTMK ACADEMY application को आप लोग डाउनलोड कर लीजिए और वहां से आप फ्री में बहुत सारा कंटेंट देख सकते हैं। इसके साथ साथ में फ्री में बहुत सारे टेस्ट सीरीज भी दे सकते हैं और साथ साथ में आप लोग अगर कोर्स को बाई करना चाहते हैं तो आप लोग कोर्स को बाई भी कर सकते हैं। तो चलते हैं अपन देख लेते हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बात कर लेते हैं यहाँ पर क्वेश्चन के अंदर। तो क्वेश्चन में सबसे पहले यहाँ पर पूछा है कोरोना डिजीज इज, ये एम्स 2021 के अंदर जो नॉर्सेट था उसके अंदर पूछा था pandemic, epidemic, all of above. तो कोरोना क्या है? तो कोरोना जो कोरोना जो वायरस है उसकी जो डिजीज है वो क्या कौन सी है? ये है पेंडेमिक। यहां पर बात करें पेंडेमिक, पेंडेमिक का मतलब होता है पेंडेमिक, पेंडेमिक का मतलब यानी कि पूरे वर्ल्ड के अंदर, जो पूरा वर्ल्ड के अंदर फैली हुई है, इसीलिए क्या कहते हैं इसे अपन पेंडेमिक कहते हैं। अच्छा, एपिडेमिक का मतलब यानी कि एपिडेमिक का मतलब होता है और एंडेमिक का मतलब यानी कि एंडेमिक का मतलब होता है यानी कांस्टेंट प्रेजेंट होती है, कांस्टेंट डिजीज प्रेजेंट होती है, डिजीज प्रेजेंट होती है किसके अंदर? स्मॉल पॉपुलेशन के अंदर, स्मॉल पॉपुलेशन के अंदर। और ये क्या होती है? एक ज्योग्राफिकल एरिया के अंदर ये प्रेजेंट मतलब जो आ, मतलब इसमें एपिडेमिक का मतलब होता है लार्ज पॉपुलेशन के अंदर ये क्या होती है? प्रेजेंट होती है, है ना, लार्ज पॉपुलेशन के अंदर। जैसे एक एग्जांपल के तौर पे तौर पे मैं बताता हूं आप लोगों को। जैसे मान लो ये आप इंडिया है, यहाँ पर आप लोगों को बता देता हूं, जैसे कोविड था, कोविड क्या है, कहां पर हुआ? चाइना के अंदर, और चाइना से कहां पे पूरे वर्ल्ड में फैल गया। तो इसे क्या कहते हैं? इसे क्या कहते हैं अपन? इसे कहते हैं पेंडेमिक। अगर मान लो ये जगह, अगर मान लो इंडिया के अंदर किसी एक एरिया के अंदर कोई डिजीज प्रेजेंट है तो उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं अपन एंडेमिक, एंडेमिक। और अगर ये पूरे इंडिया के अंदर फैल रही है, मतलब इस इस एरिया के अंदर फैल रही है, तो इसे क्या कहते हैं अपन? इसे कहते हैं अपन एपिडेमिक, एपिडेमिक। ध्यान रख लेना, इसे क्या कहते हैं अपन? एपिडेमिक। ठीक है, चलो चलते हैं अपन, देख लेते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन को। बात करें इस क्वेश्चन की, यहां पर क्वेश्चन के अंदर पूछा है normal urine output in adult. अच्छा, नॉर्मल यूरिन आउटपुट अडल्ट के अंदर कितना होता है? 200 ml, 400 ml, 2500 ml, 1500 ml। तो यहां पर सही आंसर क्या है? 200 ml, 400 ml, 2500 ml और 1500 ml। तो यहां पर सही आंसर क्या है? नॉर्मल यूरिन आउटपुट की बात करें अपन तो नॉर्मल यूरिन आउटपुट वो 1500 ml यानी 1500 ml के लगभग अप्रोक्सीमेट होता है। अच्छा, यहां पर एक इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन पूछा जाता है, यदि 2500 ml से ज्यादा हो जाए, फिफ्टीन, अ, टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, अ, से एम एल से ज्यादा हो जाता है तो इसे कहते हैं अपन पोलीयूरिया। ध्यान रखना पोलीयूरिया। अच्छा, पोलीयूरिया क्यों होता है, इसके पीछे लॉजिक क्या होता है? ये एडीएच की डिफिशियंसी, एडीएच की डिफिशियंसी यानी कि एंटी डायूरेटिक हार्मोन की डिफिशियंसी की वजह से क्या होता है, पोलीयूरिया होता है। और आप लोगों से कोई क्वेश्चन पूछ ले कि एडीएच कहां से निकलता है, तो एडीएच निकलता है कहां से, ब्रेन। ब्रेन के कौन से, ब्रेन के भी किसमें, पिट्यूटरी, पिट्यूटरी ग्लैंड के पोस्टीरियर पार्ट से, पोस्टीरियर, पोस्टीरियर पार्ट से। ये ध्यान रख लेना, यहां से सिर्फ दो ही हार्मोन निकलता है, एक तो एडीएच निकलता है, दूसरा निकलता है ऑक्सीटोसिन, ऑक्सीटोसिन, ये दो ही हार्मोन निकलते हैं, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, एक और चीज आप लोगों से पूछा जाए कि भाई पोली, पोलीयूरिया किसमें होता है, तो जो पोलीयूरिया की अगर बात करें अपन, पोलीयूरिया किसके अंदर होता है, तो पोलीयूरिया जो है आप लोगों ने देखा होगा, एक तो होती है diabetes, diabetes mellitus, diabetes mellitus, diabetes mellitus के अंदर होता है पोलीयूरिया। यहां पर अगर बात करें तो डायबिटीज मेलाइटस के अंदर आप लोगों को पता होगा थ्री पी, पोलीयूरिया, पॉलीफेजिया, पॉलीडिप्सिया, ये सिम्टम्स उसके अंदर दिखाई देते हैं। और एक और इंपॉर्टेंट, अगर आप लोगों से एग्जाम के अंदर ये पूछ ले कि यदि कितने एमएल से कम होता है यूरिन, उसे अपन ओलिगूरिया कहते हैं। तो ओलिगूरिया की बात करें अपन तो 400 ml से कम होता है तो उसे ओलिगूरिया कहते हैं अपन, और 100 ml से यूरिन कम पास होता है तो उसे कहते हैं अपन एनूरिया। क्या कहते हैं उसे अपन, एनूरिया। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहां पर क्वेश्चन के अंदर पूछा all colour code include in emergency triage except. यहां पर क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ना है आपको। क्वेश्चन में कहा है एक्सेप्ट, तो यहां पर सही आंसर क्या होगा, यहां पे रेड, ग्रीन, ब्लैक और ब्लू। तो कौन सा एरिया, आ, मतलब जो कौन सा कलर कोड अपन इमरजेंसी के अंदर इंक्लूड नहीं करते हैं अपन, तो यहां पर सही आंसर क्या है, इसका सही आंसर है वो है कौन सा, ब्लू। देखो यहां पर हम यहां पर जो कलर कोड यूज करते हैं किसमें, कई बार एग्जाम के दिल्ली एम्स के अंदर 2016 में एक बार ये भी पूछा था कि ट्रायज का मतलब क्या होता है। ट्रायज का मतलब होता है शॉर्ट, ध्यान रखना शॉर्ट, है ना। और यहां पर जो है इसके अंदर जो तीन कलर को, इसके अंदर जो कलर कोड कौन कौन सा यूज करते हैं, रेड है ना, येलो, येलो, ग्रीन और ब्लैक, ये कलर कोड को यूज करते हैं अपन। रेड का मतलब होता है इमरजेंट, इमरजेंट, इमरजेंट का मतलब यानी बहुत सीरियस कंडीशन है, पेशेंट मरने वाला ही है। ये बात कर अपन येलो की, तो येलो का मतलब होता है इससे थोड़ा सा यानी कि अर्जेंट, उसको अर्जेंट है, है ना। ग्रीन का मतलब यानी कि नॉर्मल कंडीशन होती है, यानी कि नो अर्जेंट की बात करें अपन, यानी कि नॉर्मल कंडीशन होती है। और ब्लैक का मतलब होता है यानी कि डेथ, डेथ यानी कि डेड बॉडी, क्या कहते हैं अपन उसे, डेड बॉडी। डेड बॉडी के लिए जो कलर कोड की यूज किया जाता है वो होता है ब्लैक, ठीक है। तो यहां पर मैं आप लोगों को दिखा देता हूं इस प्रकार से ये इस प्रकार से कलर कोड होते हैं। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में पूछा हुआ है। Which cannula use for blood transfusion, blood transfusion के लिए कौन से नंबर का कैनुला का इस्तेमाल किया जाता है? ये काफी महत्वपूर्ण है दोस्तों, ध्यान रख लेना। 24 नंबर, 22 नंबर, 18 नंबर और 26 नंबर। तो कौन से नंबर का कैनुला यूज किया जाता है ब्लड ट्रांसफ्यूजन के लिए? तो यहां पर सही आंसर क्या है? यहां पर सही आंसर है वो 18 गेज का। इसके ऊपर स्टार लगा लेना, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। 18 गेज का जो है ब्लड ट्रांसफ्यूजन के लिए यूज किया जाता है। यहां पर बात करें पर इसका जो कलर होता है वो होता है ग्रीन, ध्यान रखना, इसका कलर कोड होता है वो होता है ग्रीन। 24 नंबर के कैनुला के बारे में भी कई बार क्वेश्चन पूछा हुआ है एग्जाम में। इसको किस लिए यूज किया जाता है? ये पीडियाट्रिक, पीडियाट्रिक के अंदर यूज किया जाता है और इसका जो कलर कोड होता है वो होता है येलो, ये येलो कलर का होता है। 22 नंबर के गोएज की बात करें तो ये होता है ब्लू कलर का होता है। कौन सा? ब्लू। आज ब्लू है पानी प्यानी यारा ऑन द बीच, है ना, वो गाना सुना ना आपने, तो ये 22 नंबर का होता है। यहाँ पर आ, है ना, ब्लू, ब्लू कलर का। और बात करें अपन 26 नंबर का जो होता है ये होता है वॉयलेट कलर का, वॉयलेट। और ये अभी न्यूली एड हुआ है, ऐसा नहीं कि पहले से है, ये वॉयलेट टाइप का होता है, वॉयलेट कलर का होता है। कौन? 16 नंबर का। मैं आप लोग कैनुला के बारे में दिखा देता हूँ इस प्रकार से। देखो 14 नंबर का ऑरेंज कलर का है, 16 नंबर का ग्रे कलर का है, 17 नंबर का न्यूली एड, देखो यहाँ पर लिखा है न्यूली एड, है ना, आप देख सकते हैं पिंक कलर का। अच्छा, पिंक कलर का जो सबसे कॉमन यूज किया जाता है, देखो जनरल यूज, इसके ऊपर ध्यान रख लेना, सबसे कॉमन यूज किया जाता है वो यूज किया जाता है पिंक कलर का कैनुला, ठीक है। चलते हैं अपन देख लेते हैं अपन और नेक्स्ट क्वेश्चन को। ये यहां पर इस प्रकार से कैनुला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें अपन यहाँ पर, a patient have dyspnoea, question काफी इंपॉर्टेंट है, वैसे आपको आंसर दिख ही गया होगा। A patient have dyspnoea in emergency, which position you provide to the patient. Patient को कौन सी पोजीशन आप प्रोवाइड करोगे यदि डिस्निया है तो? डिस्निया का मतलब जानते हो ना, यानी difficulty in breathing. Supine position, prone position, Fowler position, Sims lateral position. तो यहां पर सही आंसर क्या है, कौन सी पोजीशन हम प्रोवाइड करेंगे? यहां पे जो सही आंसर है वो है कौन सा, यहां पर कौन सी पोजीशन प्रोवाइड करेंगे अपन, वो है यहां पर फाउलर पोजीशन। देखो हम बात करें सुपाइन पोजीशन की। अच्छा, सुपाइन पोजीशन को अपन इस्तेमाल करते हैं किसके अंदर, एब्डोमेन, एब्डोमेन एग्जामिनेशन में, ध्यान रखना एग्जामिनेशन में इसका यूज करते हैं अपन, ठीक है, एब्डोमेन एग्जामिनेशन में। और सिम्स लेटरल पोजीशन का, सिम्स लेटरल पोजीशन एनिमा के लिए अपन इसका इस्तेमाल करते हैं अपन, ध्यान रखना इसका एनिमा के लिए अपन इस्तेमाल करते हैं। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहां पर क्वेश्चन पूछा, a patient comes in your emergency with bike accident and shock condition, which side choose first assess the pulse, radial, carotid, femoral, antecubital. बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है।
और ये 2021 की एम्स के एग्जाम के अंदर भी आया है। तो कौन सी साइट आप सबसे पहले चूज करेंगे उसके लिए? तो यहां पर सही आंसर क्या होगा? यहां पे जो सही आंसर है वो है, क्योंकि पेशेंट एक्सीडेंटल कंडीशन में आया तो हम यहां पर असेस करेंगे उसकी कैरोटिड पल्स को और शॉक की कंडीशन में, तो कैरोटिड पल्स को हम असेस करेंगे। और इसका ड्यूरेशन मैं आप लोगों को बताता हूँ, ड्यूरेशन, ड्यूरेशन इसका होता है फाइव सेकंड, पांच सेकंड के अंदर अंदर आप लोगों को उसकी असेस करना है। मैक्सिमम होता है टेन सेकंड, ध्यान रखना ten second, maximum ten second, ten second से ज्यादा समय आप लोगों को नहीं लगाना असेस करने में। यदि उसकी पल्स नहीं आ रही है, ध्यान रख लेना, यदि उसकी पल्स नहीं आ रही, कौन सी, कैरोटिड, कैरोटिड पल्स नहीं आ रही, तो इसका मतलब हमें क्या देना है, सीपीआर। क्या देना है अपन को, सीपीआर। अच्छा, सीपीआर की जो नई गाइडलाइन है उसके बारे में बताता हूँ। न्यू गाइडलाइन है सीपीआर की, new guideline, new guideline, new guideline के अंदर सीपीआर को अंदर इंक्लूड किया गया है सीएबी। सीएबी यानी कि सी का मतलब सर्कुलेट, सर्कुलेशन और ए का मतलब होता है एयरवे और बी का मतलब होता है ब्रीथिंग। ये ध्यान रखना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि न्यू गाइडलाइन आई है उसके अंदर इसको सी, सी ए बी को इंक्लूड किया गया। और अडल्ट के अंदर जो हम रेस्क्यू देते हैं वो देते हैं अपन थर्टीन इंस टू कितना, थर्टीन इस टू टू, ये ध्यान रख लेना अडल्ट के अंदर थर्टीन इस टू टू, चाहे एक रेस्क्यू हो चाहे दो रेस्क्यू हो, फिर भी अपन देते हैं थर्टीन इस टू टू। और यही आप लोगों से चाइल्ड के बारे में पूछ लिया जाए, चाइल्ड के बारे में पूछ लिया जाए, ध्यान रख लेना, तो चाइल्ड के अंदर जो है अगर सिंगल रेस्क्यू है तो सिंगल रेस्क्यू के अंदर क्या क्या देते हैं अपन हम जो है सिंगल रेस्क्यू के अंदर देते हैं वो देते हैं अपन तीस अनुपात दो, और टू रेस्क्यू है, टू रेस्क्यू है तो उसके अंदर देते हैं पंद्रह अनुपात दो, ठीक है, यानी कि तीस तो कंप्रेशन और दो ब्रीथिंग और, और पंद्रह कंप्रेशन टू ब्रीथिंग। यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट है, सिंगल रेस्क्यू की बात करें और टू रेस्क्यू की बात करें, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण पॉइंट होता है सिंगल रेस्क्यू और टू रेस्क्यू की बात करें अपन, ठीक है। चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं अपन। ये ऐसा है आपको असेस करना है, ये कैरोटिड पल्स को यहां पर असेस करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें अपन यहां पर, PP kit removing method is, ये भी 2021 के अंदर क्वेश्चन आया हुआ था कि पीपी किट को रिमूव करने का मेथड है। Goggles, goggles, gloves, gown, mask, gloves, mask, gown, goggles, goggle, gloves, goggles, gown, mask. तो यहां पर सही आंसर क्या होगा, मतलब कौन सा यहां पर सही आंसर है? तो यहां पर जो सही आंसर है वो है कौन सा, यहां पर, यहां पर सही आंसर है वो है ग्लव्स, गोगल्स, है ना, मास्क। देखो सबसे पहले हमें क्या रिमूव करना, ग्लव्स।
फर्स्ट, क्योंकि ग्लव्स क्यों रिमूव करना है, क्योंकि ये ज्यादा हाई कंटामिनेटेड होते हैं। इसके बाद में क्या रिमूव करना अपन को, गोगल्स यानी आंखों का चश्मा रिमूव करना है। इसके बाद में गाउन, गाउन को रिमूव करना है। फिर इसके बाद में अपन को मास्क को रिमूव करना है। तो ये इस प्रकार से हमें रिमूव करते हैं। मैं आप लोगों को दिखा भी देता हूँ। ये यहाँ पर आप देख सकते हैं, पहले ग्लव्स को रिमूव किया, फिर गोगल को रिमूव किया, फिर इसको गाउन को रिमूव किया, और इसके बाद में फाइनली इन्होंने क्या है, मास्क को रिमूव कर दिया है, और फिर बाद में हैंड वॉश कर लिए। तो ये इस प्रकार से इसका क्या होता है, इस प्रकार का इसका प्रोसीजर होता है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये दोस्तों, मैं आप लोगों को अभी बोल रहा हूँ बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। बात कर लेते हैं यहाँ पर क्वेश्चन की। तो क्वेश्चन के अंदर पूछा है आइडेंटिफाई द इमेज ऑफ, ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन आया हुआ है दिल्ली एम्स के एग्जाम में, तो इस बार फिर आ सकता है। Devier retractor, Balfour retractor, Doyen retractor, Morris retractor. अच्छा, डो यहां पर तो इसका क्या है, इसका क्या है, इसका सही आंसर है वो है डेवियर रिट्रैक्टर। अच्छा, इसको ये इस प्रकार से डेविएट, आप तो ये समझ लो डेविएट यानी कि टेढ़ा होना, कहते हैं ना डेविएशन, क्या कहते हैं डेविएशन, डेविएशन, ध्यान रखना डेविएशन। डेविएशन का मतलब क्या होता है, एक तरह से टेढ़ा हो गया। तो ये इस प्रकार से इसमें एक पट्टी बन जाती है, एक तरह से पट्टी की तरह होता है, है ना, बहुत पतला होता है, इसे कहते हैं डेवियर रिट्रैक्टर्स, ठीक है। अच्छा, मैं आप लोगों को इनके भी और इनके भी डोयन रिट्रैक्टर, इनके भी इमेज में आप लोगों को दिखा देता हूं। देखो ये तो है, ये जो है ये है बल्फोर रिट्रैक्टर, ध्यान रखना बल्फोर, इसमें फोर है ना, Balfour, F O R, Balfour retractor, one two three four, इस प्रकार से इसमें मतलब कुंडी टाइप आपको दिख रहा होगा, तो इसे कहते हैं बल्फोर रिट्रैक्टर। ये तो एक ट्रिक बता रहा हूं मैं आप लोगों को कैसे याद रख सकते हैं अपन। यहां पर अगर बात करें तो यहां पर मोरिस रिट्रैक्टर की बात करें अपन, तो मोरिस रिट्रैक्टर ये, ये है मोरिस, मोरिस रिट्रैक्टर, है ना, और ये है Doyen's retractor, Doyen, Doyen's retractor. अच्छा, इसको याद रखने का ट्रिक मैं बताता हूँ। दो, दो कैसे लिखते हैं अपन, टू, टू ऐसे लिखते हैं, डोयन, दो, हिंदी में क्या कहते हैं इसको, दो, तो इसे कहते हैं अपन, इस प्रकार से घूम जाता है पूरा, आप देख रहे होंगे पूरा घूम गया इस प्रकार से, ये देखो ये है ना, डोयन रिट्रैक्टर, इसे क्या कहते हैं अपन, डोयन रिट्रैक्टर। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Surgical safety checklist includes all are except after incision. बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और हर बार मैं आप लोगों को पहले भी कई बार बोल चुका हूं, पहले मेरे वीडियोज है उसमें मैंने कई बार बता चुका हूं कि इस टॉपिक से हमेशा एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता है। सर्जिकल सेफ्टी चेकलिस्ट से name of the procedure, count of sponge in and needles, specimen labelling, non allergy. तो यहां पर सही आंसर क्या होगा, क्या हम आफ्टर इंसिजन की बात कर रहे हैं अपन यहां पर, तो यहां पर सही आंसर क्या है, यहां पर सही आंसर है नो एलर्जी। देखो एलर्जी का हमें टेस्ट जो है वो pre operative, pre operative care में ही हमें करना है, प्री ऑपरेटिव।
ठीक है, जो भी उसकी एलर्जी है उसके बारे में हमें प्री ऑपरेटिव में ही चेक करना है। बाकी आपने जो प्रोसीजर किया उसको भी हम करते हैं, है ना। इसके बाद स्पॉन्ग कितने यूज हुए उसको भी अपन काउंट करते हैं। स्पेसिमेन लेबलिंग, अगर कोई स्पेसिमेन निकाला तो उसकी लेबलिंग भी हम करते हैं अपन। आप यहाँ पर देख सकते हैं, है ना, ये तीन प्रकार, ये इस प्रकार से आप देख सकते हैं यहाँ पर, आ, आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं ये अनेस्थेसिया, बिफोर अनेस्थेसिया के बारे में, बिफोर इंसिजन, स्किन इंसिजन करने के बारे में, और before leave the patient room. ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। इस चार्ट को आप लोग याद कर लेना, मैं अभी भी आप लोगों से बोल रहा हूँ, आप लोगों को ब्लड दिख रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप गूगल पर सर्च करके कर लेना कि सर्जिकल सेफ्टी का चार्ट क्या है। हर बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में एक, एक न एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अंदर क्या पूछा है, Mister Shyamlal comes in AIIMS emergency with burn, which intravenous fluid you select for infusion? Normal saline, Ringer lactate, dextrose, mannitol. बताओ यहाँ पर सही आंसर क्या होगा। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा मैं आप लोगों को बता देता हूं, आप लोगों को यहाँ पर जो सही आंसर क्या है, यहाँ पर जो सही आंसर है वो है रिंगर लैक्टेट, है ना, रिंगर लैक्टेट, ध्यान रखना रिंगर लैक्टेट। अच्छा, आप लोगों ने पार्कलैंड, पार्क एक फॉर्मूला का नाम तो सुना होगा, पार्कलैंड, पार्कलैंड फॉर्मूला, फॉर्मूला ये किसके लिए यूज किया जाता है? फॉर्मूला ये यूज किया जाता है बर्न वाले पेशेंट के लिए, बर्न वाले पेशेंट के लिए। इसके अंदर क्या कहते हैं, बर्न वाले पेशेंट के अंदर पार्कलैंड फॉर्मूला का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अंदर फोर एम एल, ध्यान रखना four M L R L, है ना, four M L R L into body weight, weight, body weight किसमें, केजी में, ध्यान रखना केजी में। और इसके साथ में T B S A, total body surface area जो है टीबीएसए है ना, मतलब total body surface area TBSA, ये अपन इससे कैलकुलेट करते हैं पार्कलैंड फॉर्मूले से। अच्छा, इसकी एक और इस, एक और कंप्लीट चीज मैं बताता हूं। इसका जो कैलकुलेशन आता है उसके अंदर जो फ्लूइड आता है, टोटल फ्लूइड आता है, टोटल फ्लूइड का हाफ फ्लूइड आपको एट आवर्स के अंदर अंदर लगाना है, और रिमेनिंग जो फ्लूइड बच जाता है उसको आपको लगाना है किसमें, सिक्सटीन आवर्स में। ध्यान रखना, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, मैं हर बार आप लोगों से बोलता रहता हूं, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। जब मैं महत्वपूर्ण क्वेश्चन बताता हूं तो उसके ऊपर आप लोगों को ध्यान से पढ़ना है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अच्छा, मैं यहाँ पर अगर अपन बात करें तो यहाँ पर कुछ मैं फ्लूइड के बारे में भी आप लोगों को बता देता हूँ ताकि आप लोगों को और भी कंसेप्ट क्लियर हो जाए। जो मैनिटोल है ये क्या आता है, ये एक हाइपरटोनिक सॉल्यूशन है, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन, सॉल्यूशन, और इसका इस्तेमाल किया जाता है किसके अंदर यूज किया जाता है, आईसीपी की, आईसीपी इंट्राक्रेनियल प्रेशर को रिड्यूस करने के लिए। नॉर्मल सलाइन की बात करें अपन तो जो नॉर्मल सलाइन है ये क्या है, आइसोटोनिक टोनिक फ्लूइड है, ठीक है। रिंगर लैक्टेट भी क्या होता है, आइसोटोनिक, अब यहाँ पर डेक्सट्रोज की बात करें तो डेक्सट्रोज में अलग अलग कॉम्बिनेशन होते हैं, फाइव परसेंट हो गया, फाइव परसेंट के साथ में क्या मिक्स है, तो उस प्रकार से ये हाइपरटोनिक भी होता है। और प्लेन डेक्सट्रोज अगर फाइव परसेंट है प्लेन, तो ये आइसोटोनिक में आता है, प्लेन है, ठीक है। प्लेन की बात करें अपन, अगर प्लेन के साथ, अगर इसके साथ में नॉर्मल सलाइन ऐड है तो, तो ये हाइपरटोनिक्स के अंदर आता है, ठीक है। बात करें यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें अपन, यहाँ पर क्वेश्चन के अंदर क्या पूछा, you are posted in emergency of AIIMS when using Glasgow coma scale comatose client, what is maximum and minimum score of Glasgow coma scale. ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। अगर आप इमरजेंसी में पोस्टेड हैं तो ग्लासगो कोमा स्केल का आप असेस कर रहे हैं तो इसका मैक्सिमम और मिनिमम नंबर कितना होना चाहिए, कितना होता है इसके अंदर। इससे भी हर बार टॉपिक, ये टॉपिक भी बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, NORCET के अंदर हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा इसका, इसका सही आंसर है वो है मैक्सिमम कितना 15 और मिनिमम तीन। अच्छा मैं आप लोगों को बता देता हूँ, इसमें तीन चीजों को देखा जाता है, आप लोग देखो मैं दिखा देता हूँ, ये यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग क्या क्या देखा जाता है। यहाँ पर आई ओपनिंग, अच्छा ईवीएम, ये एक मशीन होती है ईवीएम, ईवीएम जानते हो ना, वोटिंग मशीन, तो उससे भी आप इसको याद रख सकते हो, उस ट्रिक से भी याद रख सकते हैं आप लोग। Eye opening, verbal response, motor response के उस हिसाब से भी इसको याद रख सकते हैं। अच्छा एक क्वेश्चन पूछा गया था 2018 के अंदर, ध्यान रखना 2018 के अंदर क्वेश्चन पूछा था, उसके अंदर ये पूछा था कि जो जीसीएस स्कोर है, जीसीएस, इसमें सबसे ज्यादा स्कोर किसका होता है, हाईएस्ट स्कोर। तो हाईएस्ट स्कोर इसमें किसका होता है, मोटार रेस्पॉन्स का, ध्यान रखना मोटार रेस्पॉन्स का कितना होता है, छह, ध्यान रख लेना। देखो यहाँ पर देखो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर छह और छह और पांच ग्यारह और चार पंद्रह, टोटल स्कोर कितना हो गया पंद्रह, और मिनिमम कितना है इसका एक है ना, इसका एक और इसका एक, मिनिमम कितना है तीन। अगर आठ आ रहा है पेशेंट का या आठ आ रहा है तो इसका मतलब हो गया कोमा, ध्यान रख लेना कोमा क्या है, कोमा में है पेशेंट, ठीक है। चलो देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। यहां पर क्वेश्चन के अंदर पूछा है a patient sitting with always open door and have fear only going going out from the room with brother, it's type of phobia. ये देखो एम्स के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है, मैं अभी आप लोगों को बोल देता हूँ, ये एम्स 2021 के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है। Agoraphobia, claustrophobia, social phobia, acrophobia. तो इसका सही आंसर क्या होगा, आ, आ, इसका जो सही आंसर है वो है क्लस्ट्रोफोबिया। क्लस्ट्रोफोबिया का मतलब होता है क्लोज प्लेस, क्लोज प्लेस, क्लोज प्लेस। इसको याद रखने की ट्रिक आपको भी बता देता हूं, ट्रिक, ट्रिक सीसी, सीसी, ठीक है, सी मीन्स क्लस्ट्रो और सी मीन्स क्लोज, है ना, सीसी, तो इसे याद रख लो। एग्रोफोबिया, एग्रोफोबिया का मतलब होता है यानी कि ओपन प्लेस में डर लगना, ओपन प्लेस में, ठीक है। एक्रोफोबिया यानी कि कहने का मतलब हाई, जो हाई ऊंचाई वाले, हाइट वाले जो प्लेस होते हैं, हाइट वाले प्लेस होते हैं, उनके अंदर क्या होना, डर लगना, एक्रोफोबिया, ठीक है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। After delivery seven days the discharge is called, ठीक है, यहां पर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, ये इस, इस क्वेश्चन से भी, इसके, इसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है। आफ्टर डिलीवरी, आफ्टर डिलीवरी जो डिस्चार्ज होता है सेवन डेज, उसे क्या कहते हैं अपन? Lochia rubra, lochia serosa, lochia alba. तो यहां पर सही आंसर क्या होगा? इसका जो सही आंसर है वो मैं आप लोगों को बताता हूं। यहां पर जो सही आंसर है वो है, यहां पर है लोकिया सेरोसा। अच्छा, one to four days delivery के one to four days rubra, rubra आता है। रुब्रा का मतलब होता है ये रेड कलर का होता है, रेड या फिर पिंक कलर का होता है, ठीक है, है ना। और ये सिरोसा है, ये कितना होता है, पांच से लेकर दस दिन तक, ध्यान रख लेना, फाइव से लेकर टेन डेज या फिर फोर से लेकर टेन डेज तक। इसका कलर होता है वो येलोइश होता है, येलोइश कलर का। और अल्बा ये व्हाइट कलर का होता है, व्हाइट कलर का ये डिस्चार्ज होता है। और ये कब, दस से लेकर पंद्रह दिन तक आता है, ठीक है, ध्यान रख लेना। और इनके अंदर जो फ्लूइड लॉस होता है टोटल वो दो सौ पचास एम एल के लगभग ये निकलता है, ध्यान रख लेना, दो सौ पचास एम एल के लगभग ये फ्लूइड निकलता है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ पर क्वेश्चन के अंदर पूछा है which infection caused and encephalitis, यहाँ पर कौन सा इन्फेक्शन है जो एनसेफेलाइटिस को कोज करता है? तो मीजल्स, डिप्थीरिया, टाइफॉइड, डेंगू। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? आप लोगों को इसका आंसर बताना है। यहाँ पर सही से फटाक से आपको आपको जवाब आपको देना कौन सा है यहाँ पर। और ये एम्स के अंदर क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो यहाँ पर सबसे सही आंसर है वो है मीजल्स। मीजल्स का अगर इन्फेक्शन हो गया है, मीजल्स, ठीक है, मीजल्स का इन्फेक्शन क्या होता है? एनसेफेलाइटिस, एनसेफेलाइटिस। आपको एक और चीज बताता हूं, मीजल्स का वैक्सीन यदि कंटामिनेटेड हो जाता है, क्या होता है, वैक्सीन यदि कंटामिनेटेड हो जाता है, वैक्सीन कंटामिनेटेड, कंटामिनेटेड, ठीक, ठीक है, कंटामिनेटेड हो जाता है, तो इससे होता है टॉक्सिक, टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम। ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, शॉक सिंड्रोम ये हो जाता है इसको। यदि कंटामिनेटेड, अगर कंटामिनेटेड वैक्सीन आपने लगा दिया तो क्या हो सकता है, टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम हो जाता है। इस चीज का ध्यान रखना है आपको, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन यहाँ पर डिप्थीरिया। डिप्थीरिया क्या होता है, ये एक तरह से जो इसका जो है चाइनीज शेप में होता है, जो डिप्थीरिया कोर्नीबैक्टीरियम डिप्थीरिया बैक्टीरिया की वजह से होता है। टाइफॉइड साल्मोनेला टाइफी की वजह से होता है, साल्मोनेला मोनेला टाइफी। अच्छा, इसका एक क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर हर बार पूछा जाता है कि इसके अंदर कौन सा स्टूल पास होता है, स्टूल, स्टूल। तो इसके अंदर जो स्टूल होता है वो होता है, कौन सा स्टूल होता है इसके अंदर? Pea soup stool, pea soup stool. एक और इसका क्वेश्चन पूछा जाता है टाइफाइड का, टाइफाइड के अंदर कौन सी फीवर होती होती है इसके अंदर? स्टेप लेडर, ये ध्यान रखना, स्टेप लेडर फीवर होती है इसके अंदर, है ना। टेम्परेचर इसके, इसमें स्टेप बाय स्टेप चलता है, जैसे ऐसे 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 स्टेप बाय स्टेप बढ़ता है, उसे कहते हैं अपन step ladder fever. Dengue, dengue की अगर बात करें तो डेंगू एडिस एजिप्टाइपी मॉस्किटो की बाइट करने की वजह से होता है। और डेंगू के जो मॉस्किटो होता है इसे टाइगर मॉस्किटो के नाम से भी जानते हैं, और ये किसमें? क्लीन वाटर के अंदर पाया जाता है। और जो डेंगू है इसे हिमोरेजिक, हिमोरेजिक फीवर के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? हिमोरेजिक फीवर के नाम से जानते हैं। और यहां पर इसके एक अंदर टेस्ट किया जाता है, उसका नाम है टॉर्नी, टॉर्निक्वेट, ध्यान रखना टॉर्निक्वेट टेस्ट, टॉर्निक्वेट टेस्ट, ये टेस्ट किया जाता है, टॉर्निक्वेट टेस्ट। बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, एग्जाम के अंदर पूछा जाता है इसका, ठीक है। चलो बात कर लेते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन को, अपन देख लेते हैं फटाक से। इसके अंदर प्लेटलेट्स कम हो जाती है किसके अंदर? डेंगू के अंदर। बात करें यहां पर married women comes for IUD, IUD का मतलब पता ना, इंट्रा यूट्राइन डिवाइस यानी copper T. Which condition of the women the intra intra contraceptive device are contraindicated, यानी कि कौन सी कंडीशन में इंट्रा कॉन्ट्रासेप्टिव जो डिवाइस है, इंट्रा यूट्राइन कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस है वो कॉन्ट्राइंडिकेटेड होती है। Fever, common cold, hypomenorrhoea, vaginal bleeding. तो यहां पर सही आंसर क्या होगा? यहां पर सही आंसर क्या है? यहां पर सही आंसर है वो है वेजाइनल ब्लीडिंग। जो वेजाइना से ब्लीडिंग हो रही है उस कंडीशन के अंदर कॉन्ट्राइंडिकेटेड कौन? Copper T. आप, आप लोगों को मैं बताता हूं, इस प्रकार से क्या लगाई जाती है? कॉपर टी लगाई जाती है। यहाँ पर ये क्या होती है? यहाँ पर टी शेप की, इस प्रकार से टी शेप की कॉपर टी होती है। अच्छा, ये जो इसकी इफेक्टिवनेस ना जो डिपेंड करती है किसके ऊपर, इसका नाम इसके किसके ऊपर? कॉपर के ऊपर, कॉपर। अच्छा, ये काम कैसे करता है? स्पर्मिसाइड, स्पर्मिसाइड, ये ध्यान रखना, बहुत आपसे पूछा जा सकता है, स्पर्मिसाइड। और कॉपर टी का जो सबसे साइड इफेक्ट है वो है ब्लीडिंग। इंट्रायूट्राइन डिवाइस का, आईयूडी का सबसे जो है वो ब्लीडिंग। तो ब्लीडिंग की कंडीशन में हम कतई भी उसको यूज नहीं करेंगे। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Vector borne disease programme include all except. Vector borne का जो डिजीज प्रोग्राम है उसके अंदर किस किस को इंक्लूड करते हैं? ऑल एक्सेप्ट, यानी कि एक को छोड़कर, यहां पर एक छोड़ना है आपको। तो इसका सही आंसर क्या है? ये भी दिल्ली एम्स के 2021 का जो क्वेश्चन पेपर था उसके अंदर पूछा हुआ था। तो यहां पर बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, मैं आप लोगों को हर बार बोलता हूं बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो यहां पर सही आंसर क्या है? यहां पर सही आंसर है वो है चिकन पॉक्स। देखो मलेरिया को इंक्लूड किया गया है, चिकनगुनिया को इंक्लूड किया गया है, लिम्फेटिक फाइलेरिया को इंक्लूड किया गया है, लेकिन चिकन पॉक्स को इंक्लूड नहीं किया गया है, क्योंकि चिकन पॉक्स किसकी वजह से होता है? वायरस की वजह से। और वायरस भी कौन सा? Varicella, varicella zoster, varicella zoster, ध्यान रख लेना। तो ये इसके अंदर इंक्लूड किया गया है। देखो the national vector borne programme control है ना, एनवीबीडीसीपी, ये इसका नाम भी पूछ सकते हैं आपको, national vector borne disease control programme NVBDCP is an umbrella programme prevention and control of malaria, ध्यान रख लेना किसके लिए, मलेरिया के लिए, एंड अदर बोर्न डिजीज जैसे लिम्फेटिक फाइलेरियासिस हो गया, काला आजार हो गया, जापानीज एनसेफेलाइटिस हो गया, चिकनगुनिया हो गया और डेंगू हो गया। तो इनके लिए इस प्रोग्राम को लॉन्च किया गया है, ध्यान रखना इस प्रोग्राम को इनके लिए लॉन्च किया गया है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। A patient have complain a painless movable tumour present in the upper arm is called. Upper arm में मूवेबल ट्यूमर है उसे क्या कहते हैं अपन? मेलेनोमा, सार्कोमा, लाइपोमा, ग्लायोमा। तो यहां पर सही आंसर क्या है, उसे क्या कहते हैं अपन? तो यहां पर जो सही आंसर है वो है, यहां पर है वो है लाइपोमा। देखो लाइपोमा क्या होता है, एक तरह से इस प्रकार से मूवेबल ट्यूमर होता है, मूवेबल, जैसे यहां तो इस प्रकार से यहां पर जो ट्यूमर है वो क्या होता है, मूव करता है, मूवेबल है ना, जैसे आप उसको टच किया तो क्या होगा, मूव होगा। मेलेनोमा क्या है, देखो ये सबसे मैलिग्नेंट, मैलिग्नेंट स्किन कैंसर है, ध्यान रखना स्किन कैंसर है, कौन सा, मैलिग्नेंट, इसको बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना मैलिग्नेंट है। ग्लायोमा की बात करें अपन तो ग्लायोमा क्या है, ब्रेन के, ब्रेन कैंसर है, कैंसर, और सबसे कॉमन है ये, ध्यान, ध्यान रखना कॉमनेस्ट है ग्लायोमा। अच्छा सार्कोमा है ना, जैसे कपोसी, अच्छा कपोसी सार्कोमा किसके होता है, कपोसी सार्कोमा ये किसमें होता है, ये होता है एचआईवी पेशेंट के अंदर, ध्यान रखना एचआईवी पेशेंट के अंदर कपोसी सार्कोमा। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Mission Indradhanush include all vaccine except, ये भी पूछा गया है जो NORCET 2021 में पूछा गया, मीजल्स, ट्यूबरक्लोसिस, टिटनस, न्यूमोनोकोकल। तो किस किस वैक्सीन को इंक्लूड किया गया है मिशन इंद्रधनुष में एक्सेप्ट। आजकल एग्जाम के अंदर एक्सेप्ट वाले बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपको बढ़िया ध्यान से रखना है। तो यहां पर सही आंसर क्या है, यहां पर सही आंसर है वो न्यूमोनोकोकल। देखो इसको भी इंक्लूड किया गया, इसको भी इंक्लूड किया गया, इसको भी इंक्लूड किया गया। मीजल्स का वैक्सीन कौन सा है, जैसे कि मीजल, मीजल्स कौन सा है, 9 मंथ पर लगता है, 9 मंथ पर, है ना।
ट्यूबरक्लोसिस की बात करें तो ये बीसीजी है, बीसीजी जो वैक्सीन होता है एट बर्थ, बर्थ यानी जन्म के समय लगता है। और ये कितने परमानेंट स्कार बन जाता है इससे, ध्यान रखना परमानेंट स्कार बन जाता है। ये कह देता है भैया मैं तो है ना जिंदगी भर आप लोगों के ऊपर ठप्पा लगा दूंगा, यानी कि ठप्पा मतलब आपके ऊपर छाप छोड़ दूंगा। कौन कहता है? बीसीजी का वैक्सीन। और ये कौन सा है? ये लाइव वैक्सीन है मेरे दोस्तों। कौन सा? लाइव, है ना, जिंदा रहने वाला वैक्सीन है ये। बात करें अपन यहाँ पर टीटेनस, तो टीटी के जो वैक्सीन है ये इंक्लूड किया गया है किसके लिए? प्रेग्नेंट वुमेन के लिए, ध्यान रख लेना प्रेग्नेंट वुमेन के लिए। और इसकी दो डोज लगती है, फर्स्ट डोज और सेकंड डोज। अच्छा, एक और चीज आप लोगों से एग्जाम के अंदर पूछी जाती है, आप लोगों से ये एग्जाम के अंदर पूछा जाता है कि टीटी की पहली डोज कब लगाना है, है ना। तो टीटी की पहली डोज जो प्रेग्नेंट वुमेन होती है, जैसे ही प्रेगनेंसी का पता लगे कि यार ये प्रेग्नेंट है, तो तुरंत ही टीटी की डोज आपको लगवानी है। उसके लिए इंतजार नहीं करना है कब लगवाना कब नहीं लगवाना, उसको आपको यही करना है कि अगर वो प्रेग्नेंट है तो टीटी की डोज लगवा लो। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा, यहाँ पर ये दोनों की जो टीटी की डोज होती है, फर्स्ट और सेकंड डोज, इन दोनों के अंदर वन मंथ का डिफरेंस होना चाहिए, ये ध्यान रख लेना, वन मंथ का डिफरेंस होना चाहिए। मैं दिखा देता हूं, मिशन इंद्रधनुष के अंदर मीजल्स को इंक्लूड किया गया है, पोलियो, पोलियो को इंक्लूड किया गया है, इसके अलावा पर्टुसिस को इंक्लूड किया गया है, पर्टुसिस है ना, और टिटेनस, टिटेनस को इंक्लूड किया गया, डिप्थीरिया और हेपेटाइटिस बी को इंक्लूड किया गया है ना। तो इस, इस चीज को आप बिल्कुल ध्यान में रख लेना, ये आप लोगों से एग्जाम के अंदर दोबारा भी पूछा जा सकता है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहां पर क्वेश्चन के अंदर पूछा है एंडोस्कोप इज स्टरलाइज्ड बाय, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, Savlon, hot air oven, glutaraldehyde, gamma rays. तो यहां पर सही आंसर क्या है, किससे हम स्टरलाइज करते हैं अपन? तो यहां पर सही आंसर है वो है किससे? ग्लूट्रेल्डिहाइड। टू परसेंट जो ग्लूट्रेल्डिहाइड होता है उससे यूज करते हैं अपन इसको, एंडोस्कोप को, जो एंडोस्कोप होता है उसको, ठीक है। सेवलोन है ना, हॉट एयर ओवन से ग्लास स्लाइडर इनको अपन करते हैं, गामा से अपन जो है सिरिंजेज को है ना, है ना, सिरिंजेज जो सिरिंज होती है, प्लास्टिक की जो सिरिंज होती है उनको अपन करते हैं अपन। यहाँ पर बात कर लेते हैं नेक्स्ट, ये भी क्वेश्चन एम्स के अंदर पूछा हुआ है, highest forest in India, India के अंदर सबसे ज्यादा फॉरेस्ट कहां पर है? मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र। तो किसमें है इंडिया के अंदर? तो यहां पर सही आंसर क्या है? यहां पर सही आंसर है वो है कहां पर है? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा जंगल है, ठीक है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, what is the name of baking soda? ये क्वेश्चन पूछा गया है एम्स के अंदर, बेकिंग सोडा का नाम क्या है? Sodium hypochlorite, sodium bicarbonate, sodium chloride, sodium permanganate. तो यहां पर सही आंसर क्या है? तो यहां पर जो सही आंसर है वो है क्या है? सोडियम बाइकार्बोनेट, यह है बेकिंग सोडा।
सोडा, ध्यान रख लेना। अच्छा, ये सोडियम हाइपोक्लोराइड क्या होता है? सोडियम हाइपोक्लोराइड क्या होता है? सोडियम हाइपोक्लोराइड ये एक केमिकल है, ध्यान रखना, एक केमिकल है। और इससे क्या होता है, हम फ्लोर को क्लीन करते हैं, ध्यान रखना, फ्लोर क्लीन। ये बैक्टीरियोसाइडल है, फ्लोर को क्लीन करता है, यानी कि इससे स्पोर भी एक तरह से स्टरलाइज करने के लिए काम में लेते हैं। फ्लोर को क्लीन करते हैं अपन, एचआईवी पेशेंट के इक्विपमेंट को अपन क्लीन करते हैं अपन, और कोरोना, कोरोना का जो पेशेंट होते हैं उसके, उसका जो फर्श होता है, जो फ्लोर होता है, उसे क्लीन करते हैं अपन इससे, ध्यान रख लेना। सोडियम हाइपोक्लोराइड, दिल्ली एम्स में इससे बहुत बार क्वेश्चन पूछे गए हैं कि सोडियम हाइपोक्लोराइड का इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Which Independence Day celebrated in India 2022? ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है अभी कि इंडिया के अंदर ये क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में। ये क्या सस्पेक्टेड है, ये इंपॉर्टेंट है कि इसलिए आ सकता है कि कौन सा हमने इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट किया है इंडिया के अंदर। तो यहां पर सही आंसर कौन सा है, का कौन सा स्टैंड किया अपन ने? तो यहां पर अपन ने किया है वो 76 नंबर वाला हमने सेलिब्रेट किया गया। अच्छा, 75 साल तो हमें आजाद हुए हो गए, इसे तो अपन ने क्या है, आजादी, आजादी का अमृत महोत्सव, अमृत, अम, अमृत महोत्सव, ये है आजादी का अमृत महोत्सव। और ये तेरह, तेरह अगस्त से इसको है ना फॉलो किया गया, किससे? 13 अगस्त से आजादी का अमृत महोत्सव को, ठीक है, 13 अगस्त से 15 अगस्त तक ये चलता रहा आजादी का अमृत महोत्सव, ठीक है। बात कर लेते हैं, लेकिन यहां पर अगर बात करें अपन तो ये अपन ने मनाया कौन सा, 76 वाला, और कौन सा आजादी का अमृत महोत्सव कितने, 75 वाला। तो ये आ सकता है एग्जाम के अंदर, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, इसलिए मैंने आप लोगों को बताया। एक ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, which current present, president of India, है ना, जो प्रेसिडेंट इंडिया का प्रेसिडेंट कौन है इंडिया का अभी करंट में? श्री रामनाथ कोविंद, श्री, श्रीमती द्रौपदी, द्रौपदी मुर्मू, श्री वेंकैया नायडू और श्री जग, जगदीप धनखड़। तो कौन है यहाँ पर प्रेसिडेंट, है ना, इंडिया का जो प्रेसिडेंट कौन है? तो यहाँ पर सही आंसर क्या है, इंडिया का जो प्रेसिडेंट है अभी करंट में, करंट में ध्यान रखना, करंट में जो अभी 18 जुलाई को जो क्या हुआ था, इलेक्शन हुए थे, है ना, इलेक्शन हुए थे 18 जुलाई को, ठीक है, 18 जुलाई 2022 को इलेक्शन हुए थे, इसमें करंट किसको बनाया गया? तो यहाँ पर है वो है श्रीमती द्रौपदी मुर्मू, ये है हमारी प्रेसिडेंट। और वाइस प्रेसिडेंट की अगर बात करें यानी कि वो है श्री जगदीप, जगदीप धनखड़, ये, ये है वाइस प्रेसिडेंट, ठीक है। तो इनमें से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसलिए मैंने आप लोगों को ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए मैंने इसको यहाँ पर जीके का क्वेश्चन है हालांकि, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है एम्स के लिए। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा चैनल को। और मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।